आज मैं बनाने वाली हूँ बिल्कुल Free में लिक्विड पानी, जिसे हम कॉपर के, स्टील के या पीतल के बर्तन क्लीन कर सकते हैं बिल्कुल Free में। हाँ, सही सुन रहे हो आप, बिल्कुल Free में ये पानी बनने वाला है। ना ही इसमें मैंने बेकिंग सोडे का यूज़ किया है, ना ही इसमें मैंने विनेगर का यूज़ किया है। जो चीज़ हम फेंक देते थे उसी से मैंने ये पानी बनाया है। तो प्लीज़ video ko Pura dekhiye, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है सड़े हुए लेमन। लेमन अगर ख़राब हो जाए, उसका छिलका हो तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। देखिए मैंने थोड़े से छिलके और एक लेमन यहाँ पे ख़राब हो गया था, उसे भी मैं यूज़ करूँगी। सर्दियों में नींबू बहुत ज़्यादा सस्ते हो जाते हैं तो उसका हम जूस निकाल लेते हैं, जो उसके छिलके बचते हैं उन्हें हम ऐसे ही फेंक देते हैं। पर यहाँ पे मैं उसका आपको यूज़ बताने वाली हूँ बिल्कुल भी Free में, क्योंकि लेमन का तो हम यूज़ कर लेंगे जूस का, पर जो उसके छिलके होते हैं उसका हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। पर मेरे पास थोड़े छिलके थे इसलिए मैंने दो नींबू को इसमें ऐड कर लिया है। तो इसे आपको बारीक बारीक ऐसे ही कट कर लेना है। देखिए ऐसे चाकू से आपको कट कर लेना है। तो देखिए मैंने सारे दो नींबू और बाकी के सारे छिलकों को मैंने यहाँ पे कट कर लिया है बारीक बारीक टुकड़ों में। तो चलिए इसे हम अभी ग्राइंड कर लेते हैं। आपको यहाँ पे ग्राइंड करने के लिए थोड़ा सा आप पानी भी ऐड कर सकते हो इसमें, एकदम ज़्यादा पानी का ऐड ना करें, नहीं तो क्या होगा, अच्छी तरीके से ये पेस्ट नहीं बनेगा। तो मैं थोड़े से पानी का इसमें यूज़ करके अच्छी तरीके से इसका पेस्ट मैं बना लूँगी। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम पेस्ट बना लेते हैं। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे बना लेना है पेस्ट, जितना अच्छी तरीके से ये बन सके। तो देख सकते हो यहाँ पे पेस्ट हमारा बन चुका है। तो देखिए फ्रेंड, थोड़ा सा मैं पानी और ऐड कर दूंगी और इसे मैं छान लूँगी। यहाँ पर कोई भी आप एक छन्नी लेके इसे छान सकते हो। तो इसे हमें छान लेना है। जो छानने के बाद, जो पानी छानने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा गुद्दा बचता है, उसे भी आपको नहीं फेंकना है, उसका भी हमें यूज़ बताऊंगी आपको। तो देखिए यहाँ पे ऐसे ही आपको एक कलची की सहायता से या कोई स्पैचुला की सहायता से अच्छी तरीके से इसका रस निकाल लेना है। सारा जूस हमें अलग कर लेना है। जो भी पल्प इसका बचेगा उसका मैं दूसरे वीडियो में आपको बताऊंगी। तो प्लीज़ पूरी video को ज़रूर देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि इतनी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन दूसरे को मिल सके और मुझे भी एक मोटिवेशन मिले अगर आपने Subscribe किया तो। तो देखिए इतना सारा यहाँ पे पल्प बचा है, उसे मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि इसका क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए इतना सारा लिक्विड हमारा बन चुका है। तो ये लिक्विड ही हमें यहाँ पे चाहिए। तो चलिए यहाँ पे इसका यूज़ मैं करके बताती हूँ। तो यहाँ पे हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, सिर्फ ये वाला लिक्विड ही हमें चाहिए। तो ये देखिए मेरे पास एक कॉपर का छोटा सा भगवान का जो पानी वगैरह हम चढ़ाते हैं वही है, उसे आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी अच्छी तरीके से इसका जो कालापन होता है ऊपर से रिमूव हो जाता है बिना हाथ लगाए, सिर्फ ऐसे ही आपको घिसते रहना है। आप देख सकते हो कितनी आसान तरीके से निकल रहा है। तो देख सकते हो, देखिए कितना आसान तरीके से इसका कालापन यहाँ पे निकल रहा है। जो हम पीताम्बरी यूज़ करते हैं उसे हमारे हाथ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, उससे तो किसी किसी को एलर्जी भी होती है, पर ये पानी से बिल्कुल भी एलर्जी वगैरह नहीं होगी, ना ही आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। मैंने यहाँ पे बिल्कुल भी कट नहीं किया है, आपको पूरी वीडियो यहाँ पे मैं शेयर कर रही हूँ। इसे आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, आपको खुद को ही पता चल जाएगा कि ये कितना कारगर है और कितना ज़्यादा यूज़फुल है हमारे बर्तन क्लीन करने के लिए। तो देखिए कितना आसान तरीके से क्लीन हो चुका है। मैंने अंदर का क्लीन नहीं किया है, आप चाहे तो थोड़ी देर के लिए उसके अंदर भी छोड़ सकते हो, अपने आप ही सारा कालापन इसका निकल जाएगा। देखिए ऐसे पानी में भी आप थोड़ी देर के लिए डिप करके रख सकते हो। तो देख सकते हो आप यहाँ पे सारा कालापन इसका निकल चुका है। देखिए बॉटम से भी बहुत ही अच्छी तरीके से ये क्लीन हो चुका है। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, घर में बहुत ही ज़्यादा ख़ास रेसिपी है। तो चलिए यहाँ पे मेरे पास एक कॉपर की दूसरी प्लेट थी, उसे भी मैं यहाँ पे क्लीन करके आपको बताती हूँ। आप चाहे तो थोड़ी देर के लिए इसे डिप भी कर सकते हो, जिससे क्या होगा बहुत आसान तरीके से ये भी क्लीन हो जाएगा। पर यहाँ पे मैं थोड़ा सा जल्दी कर रही हूँ क्योंकि मुझे वीडियो बनानी थी। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैंने डिप कर लिया था। देखिए कितनी आसान तरीके से ये प्लेट भी हमारे हद तक क्लीन हो गई। अगर आपने थोड़ा सा हाथ से किया तो पूरी तरीके से इसका कालापन निकल जाएगा। तो देख सकते हो हमारी प्लेट किस हद तक यहाँ पे क्लीन हो गई है। ये लेमन की वजह से ही होता है, उसे बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे प्लेट से चिकनापन दूर होगा। अचार के दाग, अगर चाय के दाग हो तो वो भी आसान तरीके से निकल जाएँगे। क्लीन करने के बाद आपको एक बार साफ पानी से इसे धोना है और किसी भी कपड़े से आपको इसे पोंछ लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं दूसरी भी चीज़ आपको क्लीन करके बताती हूँ। ये देखिए पीतल है, पीतल में तो बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें शाइन आएगी। तो देख सकते हो आप यहाँ पर। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे भी मैं ऐसे ही क्लीन करते जा रही हूँ, सिर्फ उसमें पानी में आपको डिप करना है और इसी से आपकी जो भी चीज़ है घर में, जो भी आपके बर्तन हैं गंदे, वो पूरी तरीके से क्लीन हो जाएगी। अगर आप डीप क्लीन वगैरह कर रहे हो तो इस पानी का ज़रूर यूज़ कीजिए। जो लेमन हम ऐसे ही फेंक देते हैं, लेमन का जूस निकालने के बाद लेमन का छिलका, उसका आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपका बहुत ही अच्छा लिक्विड बन के रेडी हो जाएगा। क्लीनिंग लिक्विड यहाँ पे जो महंगे महंगे पाउडर करते हैं वो आपका सिर्फ लेमन का छिलका यहाँ पे कर देगा। अगर वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए और मेरी वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि मुझे भी ज़्यादा मोटिवेशन मिले और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।